Hello dear online students, welcome back to our channel. So आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यूके ट्रिपल एस सी सीरीज़ का लिक्विड सॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट पार्ट नंबर 9। और आज के lecture में हम लोग डिस्कस करेंगे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। एक तो हमने लास्ट lecture में हमने जो डिस्कस किया था आपका टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन के अंदर में आइडियल सॉल्यूशन को। आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं non ideal solution को। एक हम डिस्कस करेंगे non ideal solution को और दूसरा हम लोग जाएंगे colligative properties की तरफ। और ये दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं आपका। colligative properties काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका, इस टॉपिक पे काफ़ी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। बिना टाइम वेस्ट करे आज के कॉन्सेप्ट्स को हम लोग शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, लास्ट lecture में मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के सोल्यूशन होते हैं ना, एक होता है आइडियल और एक होता है नॉन आइडियल। जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं वो आइडियल सोल्यूशन कहलाए जाते थे, और जो राउल्ट लॉ से डेविएशन शो करते थे उनको क्या बोलते थे हम लोग, नॉन आइडियल बोलते थे। आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे types of non ideal solution, types of non ideal solution. आज हम जाएंगे types of non ideal solution की तरफ। Non ideal solutions के अंदर में सबसे पहले जो आता है आपके पास में वो रिप्रेजेंट करता है solution showing deviation from Raoult's law, है ना। Types of non ideal solution में हम लोग पढ़ेंगे हम लोग solution, solutions showing deviation from, deviation from Raoult's law. उन्हीं को हम लोग बोलते थे क्या, non ideal solution बोलते थे। अब जो ये डेविएशन है दो तरीके का हो सकता है, आइदर ये आपका पॉजिटिव डेविएशन हो सकता है और क्या हो सकता है आपका नेगेटिव डेविएशन हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे नेगेटिव डेविएशन को, नेगेटिव डेविएशन को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो नेगेटिव डेविएशन का मतलब क्या है कि अब जो ये सोल्यूशन जनरेट हुए थे इंटरेक्शन के बेस पर जो सोल्यूशन जनरेट हुए थे, जिन्होंने नहीं पढ़ा इससे पहले के lecture को आप देखिए, आपको वहाँ, वहाँ पे मैंने बता रखा है कि जो इस तरीके के सोल्यूशन जनरेट हुए थे वो सारे के सारे आपके इंटरेक्शन बेस्ड सोल्यूशन थे। जिस तरीके का आपका इंटरेक्शन जनरेट हो रहा था उसके हिसाब से थे। तो यूजुअली जो आपके पास में नेगेटिव डेविएशन शो करने वाले हैं, तो solution in which, solution in which A B interaction, A B interaction यानी जो नया इंटरेक्शन जनरेट हुआ है is stronger than, is stronger than, stronger than A A and B B type interaction, A A and यानी जो प्योर लिक्विड का जो इंटरेक्शन था उनसे स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन आपका जनरेट होगा नेगेटिव डेविएशन में, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना। तो और ऐसे सॉल्यूशन क्या शो, शो करेंगे आपका, नेगेटिव डेविएशन शो करेंगे। नेगेटिव डेविएशन का मतलब क्या है, जो आप वेपर प्रेशर जो आएगा आपके पास में, यानी पी जो आपके पास में ऑब्जर्व्ड प्रेशर आएगा that will be less than that of P calculated. ऐसा क्यों है, क्योंकि जो अभी इंटरेक्शन जनरेट हुआ है वो आपका स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन आया है, ठीक है। तो हम फर्स्ट पॉइंट यही लिख सकते हैं, यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो जो पी आएगा that will be smaller than that of P naught A xi A plus P naught B xi B, जो ये पी ऑब्जर्व्ड है आपका कैलकुलेटेड से कम आएगा, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना आप लोग। उस तरीके से सेकंड पॉइंट, अब देखो जो मॉलिक्यूल है आपके, अब वॉल्यूम में चेंज आएगा और वॉल्यूम कम हो जाएगा क्योंकि इंटरेक्शन जो है स्ट्रॉन्गर जनरेट हो रहा है, तो जो volume mixing of mixing of solution का जो वॉल्यूम है वो आपका लेस देन जीरो होगा। थर्ड पॉइंट अगर हम लोग देखें एंथैल्पी की बात करें तो enthalpy of mixing will also be smaller than zero. क्यों? क्योंकि स्मॉलर देन जीरो का मतलब क्या है कि अगर हमने रिएक्शन कराई ए ए की, हमारे पास में था ए ए एक सब्सटेंस था और एक था बी बी, और इन दोनों को मिक्स किया हमने, क्या जनरेट हुआ ए बी। अब जो नया इंटरेक्शन जनरेट हो रहा है स्ट्रॉन्गर है किससे, प्रीवियस वन से। अब जब ये स्ट्रॉन्गर है तो डेल्टा एच की वैल्यू क्या निकल के आएगी आपके पास में, नेगेटिव निकल के आएगी, सीधी सी बात है, ठीक है। साथ ही साथ आपके पास में जो एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग है that will be less than zero, है ना, it will be less than zero. Molecule में जो एंट्रोपी ऑफ मिक्सिंग जनरेट होगी आपके पास में it will be less than zero. और फिफ्थ पॉइंट आपके पास में, जैसे सेकेंड डेल्टा एस जो आपका पॉजिटिव रहेगा क्योंकि मॉलिक्यूल तो आपके सिस्टम में बढ़ ही रहे, एंट्रोपी तो बढ़नी ही बढ़नी है सिस्टम की। डेल्टा जी ऑफ मिक्सिंग आपका लेस देन जीरो रहेगा, delta G of mixing will be less than zero. Entropy तो आपकी इंक्रीज कर रही है, ठीक है, एंट्रोपी आपकी बढ़ रही है। अब ये किस तरीके के सोल्यूशन में आपका ये क्वेश्चन जनरेट होता है कि आपके पास में किस तरीके के सोल्यूशन में इस तरीके की प्रॉपर्टी जनरेट होगी। ओके, तो सिंपल सी बात है आपके पास में, आपको अगर हम बात करें पहला एग्जांपल नहीं, एग्जांपल से काफी क्वेश्चन पूछा जाता है। C H C L three बहुत कॉमन एग्जांपल है क्लोरोफॉर्म और एसीटोन का, C double bond O C H three. अब इनके बीच में जो नया इंटरेक्शन जनरेट हो रहा है इट इज स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन. अब क्यों स्ट्रॉन्गर हो रहा है, देखो यहाँ पे ये एक हाइड्रोजन है, यहाँ क्लोरीन है, क्लोरीन है, यहाँ डेल्टा नेगेटिव है, डेल्टा नेगेटिव है, डेल्टा नेगेटिव और यहाँ पे डेल्टा पॉजिटिव है ना। तो यहाँ पे एक तरीके से क्या जनरेट हो रही है आपकी पोलैरिटी जनरेट हो रही है, ये इस बॉन्ड के अंदर में पोलैरिटी आ रही है, खींचेगा अपनी तरफ में, तो इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बढ़ रहा है, पोलैरिटी बढ़ रही है, पोलैरिटी इंक्रीजेस। और जब पोलैरिटी बढ़ेगी तो होता क्या है कि एसीटोन के साथ में हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने जाता है। देखो कार्बन वैसे तो कार्बन के साथ जुड़ा हुआ हाइड्रोजन कभी शो नहीं करेगा, लेकिन एसीटोन और क्लोरोफॉर्म में आपके पास में हाइड्रोजन बॉन्डिंग मिलती है, और hydrogen bonding is quite strong strong bond in comparison to van der Waals interaction. तो इसीलिए क्या होता है आपके पास में, अगर हम किसी भी एक एटम क्लोरोफॉर्म को, हेलोजन ग्रुप को ऑक्सीजन या नाइट्रोजन कंटेनिंग सिस्टम के साथ जोड़ते हैं तो यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने के चांसेस हो जाते हैं। और अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग जनरेट होगी तो यहाँ पे इंटरेक्शन कैसा होगा आपका, स्ट्रॉन्गर होगा, और जैसे इसी की वजह से क्या होता है आपका, यहाँ पे आपको नेगेटिव डेविएशन देखने के लिए मिलेगा। दूसरा जो सेट ऑफ एग्जाम्पल है that is between strong acid and H two O. Strong acid और एच टू ओ के बीच में आप कोई भी इंटरेक्शन देखोगे that will be your that will be your strong interaction, और वो स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन होगा तो इस वजह से क्या होने वाला है आपके पास में, वो जनरेट करेगा आपका non ideal solution. यानी for example H C L O four plus water perchloric acid है ना, H two S O four plus water, H N O three plus water, H I plus water, ये सारे के सारे क्या स्ट्रॉन्ग एसिड आपके फॉर्म करने वाले हैं। अब इसके ग्राफ करें अगर हम लोग, ग्राफ किस तरीके से जनरेट होगा, तो ग्राफ को हम देख सकते हैं इस तरीके का है। देखो ग्राफ अगर देखना चाहो तो ऐसा है, देखो यहाँ पे आपके पास में जो है प्रेशर जनरेट, प्रेशर रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पे आपका मोल फ्रैक्शन रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके का ग्राफ हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, ये ऐसा है, ऐसा ग्राफ मैं आपको समझा चुका हूँ पहले किस तरीके से जनरेट होता है। अब इसी में आपके पास में क्या जनरेट हो रहा है, नेगेटिव डेविएशन। तो नेगेटिव डेविएशन का मतलब क्या होता है, बेसिकली नेगेटिव डेविएशन का मतलब है कि यहाँ से आपका ग्राफ इस तरीके से नीचे से जाएगा, ये इस तरीके से नीचे से जाएगा ये। तो कई बार वो ग्राफ भी पूछ सकता है आपसे कि नेगेटिव डेविएशन का ग्राफ कौन सा है यहाँ पे, ठीक है। non ideal solution का ग्राफ क्या है, आइडियल सोल्यूशन में कोई चेंज नहीं आता, लेकिन जो non ideal solution है उसमें आपका ग्राफ नीचे की तरफ से इस तरीके से मूव करता जाएगा। मैं थोड़ा डार्कर बना देता हूँ आप लोग, ऐसा जाएगा। इसका एक अपना ही कॉन्सेप्ट भी है। यहाँ पे आपके पास में ऊपर वेपर फेज स्टार्ट हो जाता है यहाँ से और नीचे लिक्विड फेज रहता है, लेकिन हमें क्या है कि इतना ध्यान नहीं देना इन चीज़ों को लेकर के, क्योंकि इतना डीप हम पे आने नहीं वाला। हाँ, एक चीज़ याद रखना आप लोग कि यहाँ पे आपके पास में इस पॉइंट पर आपका अगर हम बॉइलिंग करना शुरू करेंगे तो बॉइलिंग करना शुरू, ये आपका एक पॉइंट ऐसा पॉइंट हो गया जो इससे नीचे आपका लिक्विड फेज जनरेट हो रहा है और इससे ऊपर क्या हो रहा है आपके पास में, तो नीचे इसके आपके पास में लिक्विड फेज रहने वाला है और इससे ऊपर आपके पास में वेपर फेज रहने वाला है। इससे ऊपर अगर आप जाएंगे तो ये वेपर फेज को रिप्रेजेंट करता है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो नेक्स्ट जो है इसी से आगे बढ़ते हम लोग चलते हैं। यहीं से आप लोग एजियोट्रॉप का भी कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं, लेकिन एजियोट्रॉप आपके में आने नहीं वाला, इतना डीप जाएगा नहीं हो, लेकिन इसको आप लोग ध्यान रखना आइडियल और non ideal solution को। नेक्स्ट आपके पास में पॉजिटिव डेविएशन की बात करते हैं अगर हम लोग, तो अगर हम लोग पॉजिटिव डेविएशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके पास में सॉल्यूशन जो होगा, solution showing A B, A B interaction, A B interaction weaker than, weaker than A A and B B, A A and B B, A A and B B, ठीक है। ए और बी बी इंटरेक्शन टाइप से कैसा रहेगा, वो वीकर रहेगा आपका। तो कहने का मतलब क्या है कि इस तरीके से जो फर्स्ट आपके पास पी पी है, that, that will be greater than that of P naught A psi A plus P naught B psi B.
दूसरा जो आपके पास में वॉल्यूम ऑफ मिक्सिंग है it will be greater than zero. और तीसरा जो आपके पास में एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग है that will also be greater than zero, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ेगा आपका, सीधी सी बात है। साथ ही साथ आपके फोर्थ केस में अगर हम लोग देखें एंट्रोपी भी आपकी क्या करने वाली, बढ़ने वाली है, क्योंकि एंट्रोपी तो बढ़नी बढ़नी है। और फिफ्थ जो आपके पास में गिब्स फ्री एनर्जी है that is also less than zero, क्योंकि फिजिबल प्रोसेस है। एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग क्यों आपकी लेस देन जीरो, क्योंकि वीक इंटरेक्शन जनरेट हो रहा है, है ना, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन से वीक इंटरेक्शन जनरेट हो रहा है। ओके, इस चीज को ध्यान रखना। अब दूसरी इसमें कौन से सॉल्यूशन आपके इस तरीके से जनरेट होंगे, एग्जाम्पल के अगर हम लोग देखें तो होगा क्या कि ऐसे सॉल्यूशन जिनमें हाइड्रोजन बॉन्ड था लेकिन हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाए, हाइड्रोजन बॉन्ड था और हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाए, जैसे वाटर था, वाटर में आपका हाइड्रोजन बॉन्ड था और हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाए, अगर मैं इसमें क्या मिला दूं, बेंजीन मिला दूं, हाइड्रोजन बॉन्ड टूट गया आपका, तो इंटरेक्शन वीक हो गया। समझ में आ गई बात। जैसे मिथेनॉल था, मिथेनॉल में आपके पास में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, लेकिन इसमें क्या मिला दूं मैं, इसमें आपका मान लो बेंजीन मिला देते हैं इसमें भी हम लोग, या टॉलुइन मिला लो, है ना, बेंजीन मिला लो, टॉलुइन मिला लो, तो ऐसे जो मिक्सचर जनरेट होंगे आपके कैसा शो करेंगे आपका पॉजिटिव डेविएशन। और अगर हम इस इनके ग्राफ की बात करेंगे किस तरीके का ग्राफ ये शो करेंगे, इस तरीके से ना, ये ऊपर आपका इस तरीके का पॉजिटिव डेविएशन शो करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका पास प्रेशर है और यहाँ पे पास, पास में मोल फ्रैक्शन है, ठीक है। तो पॉजिटिव डेविएशन में ऊपर की तरफ आपका ग्राफ जो आइडियल सॉल्यूशन है उससे आपके ऊपर की तरफ में जनरेट होगा। तो ये तो था आपका types of non ideal solution के अंदर में, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हम वाले एक बहुत ही important topic that is your colligative properties, ठीक है, that is your colligative properties, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है colligative properties, it is very important topic, okay. इसको समझने के लिए मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट समझाता हूँ। देखो क्या होता है। अगर मान लो बात, अगर मान लो बात मैंने सेम टेम्परेचर पे, सेम टेम्परेचर पे, सेम टेम्परेचर पे क्या किया है, वन के जी ऑफ वाटर ले लिया है, वन के जी ऑफ वाटर ले लिया है और साथ में एक के जी ऑफ वाटर दूसरी जगह लिया है, एक के जी ऑफ वाटर दूसरी जगह लिया है, मतलब दो डिफरेंट डिफरेंट केसेस लिए हैं। एक में मैंने थर्टी ग्राम यूरिया डाल दिया है और इसमें भी मैंने क्या किया, इसमें मैं कोई दूसरा ले लेता हूँ, नाइन्टी ग्राम ग्लूकोज ले लेता हूँ, नाइन्टी ग्राम ग्लूकोज ले लिया।
एक में थर्टी ग्राम यूरिया ले लिया मैंने और एक में मैंने नाइन्टी ग्राम यूरिया ले लिया, ठीक है। अब मैं ये बोल रहा हूँ आप लोगों को कि मेरे पास दो सॉल्यूशन सिस्टम है, इसकी जो रिलेटिव लोअरिंग वेपर प्रेशर है आर एल वी पी हम पढ़ चुके हैं, इट इज एक्स, और इसका जो रिलेटिव लोअरिंग वेपर प्रेशर है इट इज वाई। इसका relative lowering vapour pressure X है और इसका relative lowering vapour pressure Y है। और relative lowering in vapour pressure जो होता है that is your X B, है ना, और जो कि किसके बराबर होता है आपका N B upon N A plus N B, ठीक है, N A plus N B. अब मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे कि इनके केस में या एक्स आपका स्मॉलर होगा वाई से, या एक्स आपका ग्रेटर होगा वाई से, या तीसरा केस एक्स बराबर होगा वाई के, या चौथा case NOTA, NOTA means none of the above, ठीक है। तो मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ कि इनमें से रिलेटिव लोअरिंग वेपर किसकी कम होगी, किसकी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। थर्टी ग्राम यूरिया जब मैं मिला रहा हूँ तो इसका जो मोल फ्रैक्शन निकल के आएगा, इसका जो मोल फ्रैक्शन निकल के आएगा, इसके मोल कितने होंगे, इसके मोल होंगे आपके पास में थर्टी ग्राम, यानी थर्टी बाई, और यूरिया का मोलर मास है वन बाई सिक्सटी, और इसका थर्टी बाई सिक्सटी और plus thirty by ninety by one eighty, है ना, ग्लूकोज का मोलर मास वन एटी, ओके। उसी तरीके से इसके अंदर में अगर हम लोग देखें तो जो इसका मोल फ्रैक्शन है निकल के आएगा ninety by one eighty upon ninety by one eighty और प्लस थर्टी बाई सिक्सटी, ठीक है, ये आपके पास में मोल फ्रैक्शन निकल के आएगा। अब इन दोनों के केस में मोल फ्रैक्शन सेम निकल के आ रहा है, तो यानी इन दोनों का जो वो रहेगा, यहाँ पे आपके पास में जो केस रहेगा इनमें आपका एक्स बराबर होगा वाई के, यानी दोनों की relative lowering in vapour pressure बराबर निकल के आएगी। बट स्टूडेंट ध्यान रखना, this is a case of non volatile solute. ये हमने कौन सा सॉल्यूट ऐड किया, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, ये हमने ऐड कर दिया नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, ठीक है, जब हम लोग नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड कर रहे हैं, ओके। अगर मान लो बात, अगर मान लो बात मैं क्या, मैं क्या करता हूँ, सेम एक्सपेरिमेंट करता हूँ लेकिन दूसरे सब्सटेंस के साथ, यानी अगर मान लो मैंने यहाँ पे वन के जी वाटर ले लिया और इस वन के जी वाटर के अंदर में मैं twenty nine point two five gram, twenty nine point two five gram का N A C L add up करता हूँ, twenty nine point two five gram का N A C L add करता हूँ, यानी हाफ मोल, है ना, हाफ मोल आपका N A C L add कर रहा हूँ, तो कुछ ना कुछ चेंज जरूर आने वाला है। रीजन क्या है, क्योंकि NaCl किसमें टूटता है आपका, NaCl आपका टूटेगा Na प्लस और Cl माइनस में। तो यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या हो गए आपके, बढ़ गए, ठीक है, यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या कर गए आपके, बढ़ गए, ओके। और रिलेटिव लोअरिंग वेपर प्रेशर में क्या आएगा आपका, चेंज आएगा, यानी रिलेटिव लोअरिंग वेपर प्रेशर में चेंज आने वाला है इस सिस्टम के अंदर में, ठीक है। तो R L V P will change, will change in such cases, in such cases वेयर, वेयर पिछले वालों के कंपैरिजन में, वेयर नेचर ऑफ सॉल्यूट या number of solute, number of solute particle, number of solute particles changes. यानी जो पिछले के केस में क्या था, एक्स और वाई बराबर थे, अब जेड बढ़ जाएगा। अगर मान लो इसके रिलेटिव लोअरिंग वेपर प्रेशर की बात करें हम, जेड आ रहा है, एक्स भी आपका जेड आ रहा है, तो इसके केस में आपके पास में जेड आपका इंक्रीज कर गया है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या कर गए हैं आपके, इंक्रीज कर गए। अब नंबर ऑफ पार्टिकल्स कैसे चेंज हो सकते हैं आपके, नंबर ऑफ पार्टिकल्स कैसे चेंज हो सकते हैं, इसको समझिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। नंबर ऑफ पार्टिकल्स कैसे चेंज हो सकते हैं, दो बातें हो सकती हैं, या तो यहाँ पे एसोसिएशन हो सकता है और या तो यहाँ पे आपका डिसोसिएशन हो सकता है। या तो यहाँ पे आपका एसोसिएशन होगा और या क्या, क्या होगा, यहाँ पे आपका डिसोसिएशन होगा। अब यूजुअली हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग बात कर रहे हैं, अ, इस वाले पर्टिकुलर केस में मैंने डिसोसिएशन की बात की है, तो डिसोसिएशन से नंबर ऑफ पार्टिकल्स आपके इंक्रीज कर रहे हैं। ओके, यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज कर रहे हैं, तो यहाँ से हम लोग colligative properties को डिफाइन कर सकते हैं। क्या colligative property को आप बोल सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशन में भी कई बार एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछा गया कि डेफिनेशन क्या होती है, properties of any substance which depends upon, which depends only upon, depends only upon, which depends only upon number of solute particles, number of solute particles, number of solute particles in solution, in solution and are independent, and are independent, and are independent from nature of, from nature of solution is known as colligative property. इसको क्या बोलते हैं हम लोग, colligative property बोलते हैं। अब यहाँ पे सॉल्यूट आपके दो तरीके के हैं ना, एक सॉल्यूट तो मैं डिस्कस कर चुका हूँ जहाँ पे हमने क्या ऐड किया था, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, और यहाँ पे जो हमने ऐड किया है this is your volatile solute, है ना। ये कैसा ऐड किया हमने, वोलेटाइल सॉल्यूट। तो जब हम लोग वोलेटाइल सॉल्यूट लेंगे तो वहां पे आपके पास में केस बनेगा किसका, एसोसिएशन का और डिसोसिएशन का, और इसी के बेसिस पर क्या होगा आपका, हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये किस तरीके से एक डेमोक्रेटिक प्रॉपर्टी है, है ना, एक डेमोक्रेटिक प्रॉपर्टी भी बोलते हैं इनको हम लोग, these are your democratic property, जो डिपेंड कर रही है किसी चीज पर, नंबर पे डिपेंड कर रही है ना, जो ज्यादा डोमिनेट करेगा उस पर डिपेंड कर रही है, डेमोक्रेसी में जैसा। ओके, तो नेक्स्ट lecture में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो टाइप्स ऑफ colligative properties है उनके ऊपर में। तब तक के लिए आप लोग, अ, पिछले lecture देखिए, क्योंकि पीछे के जो मोलैलिटी और मोलैलिटी के कंसंट्रेशन टर्म्स है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ काम आने वाले हैं। तो सुनिए, आपके दो या तीन lecture में आपका ये, अ, खत्म हो जाएगा, आपका पूरा सोल्यूशन चैप्टर खत्म हो जाएगा, लेकिन यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका शुरू होने वाला है। तब तक के लिए आप लोग lecture को देखिए, lecture के साथ जुड़े रहिए, ठीक है, हमारे चैनल के साथ भी जुड़े रहिए और, अ, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और फर्दर हम लोग कंटेंट इस पर अपग्रेड करने वाले हैं आपका। Thank you so much, thank you for being with us.